आज है स्पेशल मेन्यू और रोज़ की तरह आज भी मैं अपने मंदिर में दिया जोड़ रही हूँ, मैं भगवान जी की पूजा कर रही हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पर मेरी पूजा हो गई है और उसके बाद मैं किचन में जाऊँगी और सबसे पहले मैं पालक को वॉश कर लूँगी क्योंकि मैं पालक का रायता बनाने वाली हूँ। Then मैंने यहाँ पर दूध बॉईल करने रखा है और चावल पानी में सोक करने रख दिए हैं। और यहाँ मैं अनियन को छील कर कट कर लूँगी, अपनी सब्जी की प्रिपरेशन कर लूँगी मैं यहाँ पर। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेज़ पत्ता, लाल मिर्च, जीरा और एक इलायची, बड़ी इलायची, 4 काली मिर्च, 2 लौंग ऐड कर दिए। यहाँ पर कटी हुई अनियन को भी कटी हुई गार्लिक को मैंने यहाँ ऐड किया है। उसके बाद मैं यहाँ पर अनियन और ग्रीन चिली को ऐड कर दूँगी। Then मैं उसे मिक्स करके 1 पिंच ऑफ नमक डाल के इसे पकने के लिए साइड में रख दूँगी। एंड मैं यहाँ पर पटेटो को कट कर लूँगी। और साथ ही जो मैंने उड़द की दाल को रात को सोक करने रखा था उसे मैंने पानी से वॉश भी कर लिया है। तो अब मैं उसे मिक्सी के जार में डालकर पीस लूँगी यहाँ पर। और यहाँ पर मेरी अनियन अच्छे से पक चुकी है तो इसमें मसाले ऐड कर दूँगी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से पकाऊंगी जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए और हमारा मसाला अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। और देखिए यहाँ पर मसाला ब्राउन हो चुका है हमारा। तो यहाँ पर मैं पोटैटो को ऐड कर दूँगी और उन्हें थोड़ी देर के लिए भुंजने दूँगी मसाले में ताकि हमारे मसाले का फ्लेवर है वो हमारे पोटैटो में आ जाए। Then मैं यहाँ पर अब बैंगन कट कर लूँगी। मैंने बैंगन पहले से वॉश करके रख लिए थे। मैं बैंगन को हमेशा एज it is साथ ही काटती हूँ ताकि बैंगन काले ना पड़े और उनका टेस्ट कड़वा ना हो। अब मैं यहाँ पर सॉल्ट एंड कस्तूरी मेथी को ऐड कर दूँगी और अच्छे से चलाकर 2 मिनट पकने दूँगी। मैं इसे ढककर 2 या 3 मिनट के लिए पकाऊंगी। Then मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी। और जो पालक मैंने धो के रखी थी मैंने उसे बॉईल कर लिया है और अब मैं इसे जार में निकाल के ठंडे पानी से वॉश कर लूँगी ताकि इसका जो कलर है वो ना बदले एंड हमारी पालक ग्रीन ही रहे। और पालक के साथ ही मैं एक ग्रीन चिली ऐड कर दूँगी, उससे पालक के रायते में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है।
यहाँ पर मेरी सब्जी हाफ कुक हो गई है, तो मैंने इसमें 2 टोमेटो ऐड किए हैं और मैं इसे 2 मिनट के लिए पकाऊंगी एंड हमारी सब्जी रेडी हो जाएगी। और साथ ही मैं यहाँ पर खीर चेक कर लूँगी, हमारी खीर ऑलमोस्ट बन चुकी है, तो मैं इसमें चीनी ऐड कर दूँगी। और साथ ही जो ड्राई फ्रूट को मैंने धो के वॉश करके एंड कट करके रखा था उन्हें भी ऐड कर दूँगी। अब यहाँ पर मैं एक इलायची को कूट करके उसे खीर में ऐड कर दूँगी। Then मैं यहाँ पर खीर में छौंक लगाऊंगी। छौंक के लिए मैंने एक स्पून में 1 स्पून देसी घी यूज़ किया है और एक इलायची को कूट के डाला है। अब उसका मैं अब हल्का सा पकाकर मैं उसे खीर में छौंक लगा दूंगी। और यहाँ फ्राई पैन में मैंने अब सरसों का तेल यूज़ किया है। और जो उड़द की दाल हमने भिगो के रखी थी अब हम उसे यहाँ पे फ्राई करेंगे कचौड़ियों के लिए। यहाँ पर मैंने जीरा ऐड किया है सबसे पहले, सॉरी गार्लिक ऐड किया है। Then मैं इसमें जीरा ऐड कर दूंगी एंड ग्रीन चिली जो मैंने चॉप करके रखी थी मैं उन्हें ऐड कर दूंगी। साथ ही इनमें मैं अनियन भी ऐड कर दूंगी। यहाँ पर जो दाल मैंने पीस के रखी थी मैं उसे अच्छे से चलाते हुए सब मसालों में मिला लूँगी। यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर मिलाकर इसे मिक्स कर लूँगी। हमें इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना, हमें 2 या 3 मिनट ही पकाना है। यहाँ पर मैंने गरम मसाला ऐड किया है। साथ ही मैं इसमें कटे हुए धनियों को ऐड कर दूँगी और अच्छे से 1 मिनट के लिए पकाऊंगी। और ये दही मैंने निकाल के रखा है रायता बनाने के लिए, तो मैं इसे अच्छे से फेंट लूँगी ताकि इसके अंदर जो भी लम्स है वो रिमूव हो जाए। और इसमें पिसा हुआ पालक ऐड कर दूँगी। पालक में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। इसमें मैं नमक, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूँगी। एंड गाइस, ये सारा खाना मैंने 1 घंटे के अंदर ही बनाया है। और यहाँ पर मैंने छौंक के लिए एक मिट्टी का दिया लिया है जिसमें मैंने 1 स्पून सरसों का तेल एंड जीरा ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें हींग को चम्मच से तोड़ के अच्छे से डाल दूंगी ताकि हींग का फ्लेवर हमारे ऑयल के अंदर आ जाए। अब मैं यहाँ पर जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ हमारे रायते में, और साथ ही जो हरे धनिया मैंने कट करके रखे थे मैं उन्हें भी ऐड कर दूँगी। हमारा छौंक रेडी हो गया है, तो हम रायते में छौंक लगा देंगे और उसे साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर पूड़ी और कचौड़ी के लिए मैं आटा प्रिपेयर कर रही हूँ, जिसमें मैंने आटे में थोड़ा सा ऑयल और सॉल्ट ऐड किया है। बट गाइस, पूड़ी और कचौड़ी बनाने वाली क्लिप है वो मुझसे कहीं मिस हो गई है क्योंकि मेरा बेटा बहुत तेज़ रोने लगा था।
एंड यहाँ पर मैं आटे का अच्छे से डो रेडी कर लूँगी। सो प्लीज़ गाइज़, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा एंड कमेंट करके मुझे बताइएगा। एंड यहाँ पर अब मैं पूड़ियों को सेक लूँगी।